नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah Kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर अगर आप अपने डीएल में अपने एड्रेस को चेंज करना चाहते हैं और आपको नहीं पता कि कैसे आप यहाँ पर घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से अपने डीएल में एड्रेस को चेंज करने के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में ज़रूर एंड तक बने रहिएगा, बिकॉज यहाँ पर आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पर घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से अपने डीएल में एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैं ट्रिक बताने वाला हूं वो काफ़ी ज़्यादा इजी होने वाला है, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा एंड आई होप आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर अपने डीएल में अपने एड्रेस को अपडेट करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में डिफ़ॉल्ट क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। सर्च के आइकन पे जाना है, यहाँ पर आपको सिंपली टाइप कर देना है सारथी। अब मैं आप लोगों को देखिए यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको यही सर्च करना है। इसके अलावा आपको यहाँ पर कुछ नहीं सर्च करना है। यहाँ पर नीचे की तरफ आपको दूसरा ऑप्शन दिखाई देगा Sarathi dot N I C dot in, तो आपको इसी पे सिंपली टैप कर देना है। जैसे आप इस पर टैप करते हैं आपके सामने एक नया वेब पेज ओपन होगा एंड यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब दोस्तों यहाँ पर आने के बाद आपको एक ब्लिंक करता हुआ ब्लू कलर में लिंक दिखाई देगा। देख सकते हैं यहाँ पर रेड रेड में लिखा हुआ है, इसी में आपको ब्लू कलर का लिंक दिखाई देगा। तो सिंपली आपको इसी लिंक पर टैप करना है दो बार एंड जैसे आप दूसरी बार टैप करते हैं आपके सामने एक नया web page Sarathi dot Parivahan dot G O V dot in का यहाँ पर ओपन हो जाने वाला है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ आपको देखिए देखने के लिए मिलेगा सिलेक्ट स्टेट नेम एंड यहाँ पर ऊपर की तरफ लॉगिन का। तो हमें यहाँ पर लॉगिन नहीं करना है, यहाँ पर हमें सिलेक्ट स्टेट नेम वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपका जो भी स्टेट है वो आपको यहाँ से सर्च करना है। उत्तर प्रदेश जैसे कि मैं हूँ तो यहाँ पर मैं उत्तर प्रदेश सर्च करके जैसे ही टैप करता हूँ हमारे सामने एक नया वेब पेज ओपन हो जाएगा
P D four two F E three V.
जहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें कि हमें apply for learner licence, apply for DL, apply for DL renewal, apply for duplicate DL, apply for change of address. तो यहाँ पर देखिए हमें अपने एड्रेस को बदलना है अपने डीएल में, तो यहाँ पर सिंपली हमें apply for change of address पे टैप कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम इस पे टैप करते हैं हमारे सामने एक नया वेब पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर हमारे सामने कुछ इंस्ट्रक्शंस दिखाई देंगे। यहां पर किस तरीके से हम अपने डीएल में अपने एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं। यहां पर जिसमें सबसे पहले हमें एक फॉर्म को फिलअप करना होगा जो कि रिक्वेस्ट डिटेल होगा एंड यहाँ पर उसके बाद हमें उसमें कुछ डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे, हमें यहाँ पर डॉक्यूमेंट उसमें देने होंगे, अपलोड करने होंगे।
एंड यहाँ पर अगर आप अपने फ़ोटो एंड सिग्नेचर को भी अपडेट करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। Driving licence test slot booking required only for additional endorsement of driving licence. And यहाँ पर आपको एक पेमेंट फ़ी करना होगा। उसके बाद वेरीफाई द पे स्टेटस, आपको जो भी होगा पे स्टेटस का जेरोक्स कॉपी आपको स्क्रीन पे दिखाई देगा, उसे स्क्रीनशॉट के जरिए अपने फ़ोन में सेव कर लेना एंड यहाँ पर प्रिंट करके आप डाउनलोड भी रिसिप्ट को कर सकते हैं। दोस्तों कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से अपने ईजिली डीएल में एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं, जो भी यहाँ पर सात स्टेप बताए गए इन सात स्टेप को फॉलो करके। तो यहाँ पर नीचे की तरफ आपको आना है, कंटिन्यू का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, सिंपली कंटिन्यू पे टैप कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे टैप करते हैं एक नया वेब पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पर सबसे पहले ऊपर की तरफ आपका डीएल नंबर मांगा जाएगा, यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा। इसको देने के बाद आपको गेट डीएल डिटेल्स पे टैप करना है। जैसे ही आ जाएगा डिटेल्स उसके बाद प्रोसीड पे आपको टैप करना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आपके सामने सारी चीज़ें आ जाएंगी फिलअप करने के लिए कि आप यहाँ पर क्या नया चीज़ें ऐड करना चाहते हैं। जिसके बाद आपको एक पेमेंट करना होगा, वो पेमेंट आपके स्टेट के हिसाब से होता है, तो यहाँ पर आपको पेमेंट कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको अपने नज़दीकी आरटीओ ऑफिस का यहाँ पर अपॉइंटमेंट बुक करना होगा। जिसके बाद दिए गए डेट पर आपको वहाँ पर जा करके ईजिली अपने डीएल में एड्रेस को अपडेट करने का फॉर्म जमा कर देना है। एंड यहाँ पर आपको एक रिसिप्ट मिला होगा, वही रिसिप्ट आपको वहाँ पर दिखाना होगा। दोस्तों कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर घर बैठे किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ईजिली यहाँ पर अपने डीएल में अपने एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।